Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन Civics की बुक का chapter five women change the world का पार्ट टू। पार्ट वन में हम लोग देख चुके हैं स्टोरीज़ के बारे में कि किस तरीके से विमेन के साथ डिस्क्रिप भेदभाव होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है। बेगम रुकैया हुसैन की अमार जीवन हमने रमाबाई का देखा है ना। फिर आगे अब हम लोग देखते हैं रुकैया हुसैन के बारे में भी हमने पढ़ा कि किस तरीके से वो लेडी लैंड के बारे में लिखती हैं। अब हम देखते हैं स्कूलिंग एंड एजुकेशन टुडे। इससे पहले वाले पार्ट में हमने देखा था कि पुराने ज़माने में कैसी चीज़ें हुआ करती थी। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से आज का समाज में आज क्या सब कुछ चल रहा है। आज के टाइम पे बोथ बॉयज़ और गर्ल्स जो है स्कूल अटेंड करते हैं काफ़ी लार्ज नंबर्स में, येट उसके बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा भेदभाव होता है विमेन बॉयज़ और गर्ल्स की एजुकेशन में। जो सेंसस हुआ था, सेंसस का मतलब होता है जनगणना। लोगों की गिनती होती है, उनसे पूछा जाता है कि वो कितने पढ़े लिखे हैं, ये काफ़ी बातें पूछी जाती हैं। उसमें हम लोग क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं कि लोग कहाँ रहते हैं, उनकी एज क्या है, वो स्कूल कितना गए हैं, क्या काम करते हैं, ये सारी की सारी। इस इंफॉर्मेशन से हम लोग को पता लगता है कि कितने लोग हमारे देश में लिटरेट हैं। लिटरेट का मतलब होता है पढ़े लिखे हैं। और रेशियो और मैन एंड वुमेन का क्या है कि मैन के कंपैरिजन में कितनी वुमेन पढ़ी लिखी हैं। तो अगर हम लोग 1961 की बात करें तो 40% जो थे बॉयज़ और मेंस, मतलब चौदह फोर्टी परसेंट, मतलब अगर सारे मेन को हम हंड्रेड परसेंट मान लें तो उसमें से फोर्टी परसेंट पढ़े हुए थे, ठीक है। और लिटरेसी की डेफिनेशन क्या होती है, ये इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, मैन एंड वुमेन जिसकी मैन और वुमेन जिनकी एज सात साल से ज़्यादा है और उन्हें किसी भी भाषा में लिखना आता है और पढ़ना आता है, they could at least write their names, कम से कम वो अपना नाम तो लिख सकते हैं, तो वो साक्षर हैं, वो पढ़े लिखे हैं। इसके कंपैरिजन में 1961 में सिर्फ और सिर्फ 15% विमेन ही पढ़ी लिखी थी। इन मोस्ट रिसेंट जो कि 2011 में सेंसस हुआ है, इसमें जो है मैन और विमेन, सॉरी मैन और जो बॉयज़ हैं वो उनकी जो लिटरेसी रेट है वो 82% है और विमेन की 65% लिटरेसी रेट है। देखिए लिटरेसी रेट बढ़ा है, ज़्यादा पढ़ने लिखी हैं, पढ़ने लगी है विमेन भी अब, बट फिर भी देखिए कि गैप कितना ज़्यादा है, है ना। ये 82% है मैन और विमेन आज भी 65% ही सिर्फ पढ़ी लिखी है। इसका मतलब ये है कि प्रपोर्शन जो है कि वो इंक्रीज़ तो हुआ है स्कूल जाने का, बट गैप जो है आज भी बहुत ज़्यादा है। इस टेबल में हमें पता लगता है कि शेड्यूल्ड ट्राइब और शेड्यूल्ड कास्ट के जो हैं बच्चे, मतलब सिंपल सा ही है कि ओवरऑल जो जनरल कास्ट होती है ना, जनरल अपर कास्ट, उसके बच्चे ज़्यादा स्कूल जाते हैं, चाहे लड़के हों चाहे लड़कियां हों। और एससी और एसटी भले ही जल्दी स्कूल, मतलब स्कूल जाएं, बट स्कूल से ड्रॉप आउट हो जाते हैं, स्कूल से जल्दी ही वो निकल जाते हैं। काफ़ी सारे रीज़न से देखेंगे तो आपने नोटिस किया होगा टेबल में कि एससी और एसटी गर्ल्स जो है वो स्कूल छोड़ देती हैं, काफ़ी ज़्यादा हाई है बाकी ऑल गर्ल की कैटेगरी से। इसका मतलब ये है कि जो दलित हैं, आदिवासी हैं, बैकग्राउंड के लोग हैं, वो स्कूल में कम समय तक के लिए रहते हैं। 2011 के सेंसस में हमें पता लगता है कि मुस्लिम गर्ल्स भी बहुत ज़्यादा कम स्कूल में पढ़ पाती हैं।
एस और एस टी गर्ल्स से भी कम जो मुस्लिम लड़कियाँ हैं वो स्कूल में पढ़ती हैं। अपनी प्राइमरी स्कूल भी वो कंप्लीट नहीं कर पाती। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न देखिए ये है, काफ़ी सारे रीजंस हैं वाई चिल्ड्रन जैसे कि दलित हो गए, आदिवासी हो गए, मुस्लिम, वो स्कूल छोड़ देते हैं। काफ़ी सारे हमारे देश के पार्ट्स में, स्पेशली गाँव के इलाके में जो पुअर इलाके हैं उसमें स्कूल्स प्रॉपर तरीके से नहीं अवेलेबल है। स्कूल्स है तो वहाँ पे टीचर नहीं है, स्कूल दूर है काफ़ी ज़्यादा घरों से, ट्रांसपोर्ट नहीं है, वैन या बस, तो पेरेंट्स ना अपनी बेटियों को स्कूल नहीं भेजते। अगर स्कूल दूर होता है या फिर प्रॉपर बस वगैरह की सुविधा नहीं होती है तो पेरेंट्स अपनी लड़कियों को स्कूल नहीं भेजते हैं। काफ़ी सारी फैमिलीज़ इतनी ज़्यादा गरीब होती हैं कि वो अपने बच्चों को पढ़ा ही नहीं पाती हैं। अगर उनके पास थोड़ा बहुत पैसा है तो वो अपने बेटे को पढ़ाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं एज़ कंपेयर टू उनकी बेटियों को। और कई बार बच्चों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, भेदभाव होता है, जैसे कि हमने पिछले साल हम लोगों ने पहले भी देखा था ओम प्रकाश वाल्मीकि के साथ भेदभाव हुआ था स्कूल में, तो इस वजह से भी बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं। अब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जो कि सरकार ने 2014 में कैंपेन लॉन्च किया था, इस कैंपेन के अकॉर्डिंग बेटियों को पढ़ाने की आ, मतलब मांग की जाती है और इंश्योरेंस भी प्रोवाइड किया जाता है, लड़कियों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करी जाती है। इस तरीके के प्रोविज़न सरकार ने चलाए हैं। अब हम लोग देखते हैं विमेन मूवमेंट के बारे में। अभी देखिए ये जो है ना कि इतने तो एस टी बॉयज़ जो है स्कूल छोड़ देते हैं और इतने ओवरऑल बॉयज़ स्कूल छोड़ देते हैं, तो एस टी बॉयज़ ज़्यादा स्कूल छोड़ते हैं एज़ कंपेयर टू बाकी सबके। एस टी मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब के जो लड़के होते हैं वो स्कूल जल्दी मतलब स्कूल जाते हैं बट जल्दी ही स्कूल जाना बंद कर देते हैं। नेक्स्ट है गरीबी की वजह से स्कूल दूर होता है, अनअवेयरनेस होती है। अब विमेंस मूवमेंट के बारे में हम देखते हैं। विमेन या गर्ल्स, उनके पास हक है आज पढ़ाई करने का, आज वो स्कूल जाती हैं, पर काफ़ी सारे स्फेयर्स हैं जैसे कि there are other spheres, legal reform हो गया, वॉयलेंस हो गया, हेल्थ हो गया, जहाँ पर सिचुएशन जो है गर्ल्स की इम्प्रूव हुई है, जैसे कि लीगल रिफॉर्म, अब कानूनी हक लड़कियों को काफ़ी ज़्यादा मिल गए हैं, है ना। वॉयलेंस, वॉयलेंस मतलब हिंसा के खिलाफ भी अधिकार मिल गए हैं। काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं जो कि अपने आप ही आ गए। विमेन ने इंडिविजुअली खुद ही स्ट्रगल किया ये सारे के सारे बदलाव लाने के लिए, आंदोलन किए विमेन ने। तो विमेन मूवमेंट का मतलब यही है कि औरतों ने खुद ही आंदोलन करे कि ये सारे जो उनके साथ भेदभाव होते हैं इसको हटाया जाए। तो स्ट्रगल जो होती है ना विमेन की अपने अधिकारों के लिए, उसको ही हम लोग विमेंस मूवमेंट कहते हैं। इंडिविजुअल वुमेन और वुमेन ऑर्गेनाइजेशन अपने देश के अलग अलग पार्ट्स में जो है आज फंक्शन कर रही हैं। काफ़ी सारे मेन भी जो हैं वो वुमेन मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। तो डाइवर्सिटी हो गया, पैशन हो गया, एफर्ट्स हो गए, ये वाइब्रेंट मूवमेंट का पार्ट होता है। मतलब भिन्नता कि कितने अलग अलग तरीके, अलग अलग इलाकों से आई हुई वुमेन इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। पैशन होता है कि भाई हमें समाज में सिचुएशन में बदलाव लेकर के आना है। तो डिफरेंट स्ट्रैटेजीज अप्लाई करी जाती हैं ताकि अवेयरनेस फैलाई जाए और डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव से लड़ा जाए और जस्टिस, न्याय प्राप्त किया जाए। तो इनके स्ट्रगल्स के बारे में हम थोड़ा बहुत देखते हैं।
तो कैंपेन स्ट्रगल के कुछ पार्ट्स होते हैं कैंपेन करना। कैंपेन करने का मतलब होता है भेदभाव से लड़ाई करना। और आपने देखा होगा कि मार पिटाई होती है विमेन के साथ मतलब जैसे कि शादी के बाद तो उनके कभी ससुराल वाले या फिर उनका पति उनको मारता है, पीटता है तो ये विमेन के अगेंस्ट वॉयलेंस के केसेस होते हैं। इसके खिलाफ भी काफ़ी सारे मूवमेंट्स विमेन ने चलाए हैं। कैंपेन ऑर्गेनाइज करे गए हैं ताकि नए लॉज पास हों कि विमेन के साथ ये तो अच्छा अत्याचार होता है, ये ना हो। तो 2006 में डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट अप्लाई किया गया था, जिसमें अगर विमेन को फ़िज़िकल या फिर मेंटल, फ़िज़िकल मतलब मारपीट की जा रही है, मेंटल मतलब उसको सुना सुना के परेशान किया जा रहा है, वो होती है मेंटल वायलेंस। तो अगर घर में ये सब हो रहा है तो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है, और अगर विमेन इसके खिलाफ कंप्लेन करेगी तो जो उसे परेशान कर रहे हैं उसको सज़ा दी जाएगी। यह है domestic violence act. Similarly efforts लगाए गए हैं विमेन मूवमेंट के द्वारा led the Supreme Court to formulate guidelines in 1997। 1997 में और भी गाइडलाइंस आई हैं जिसमें to protect the women against sexual harassment at work place and within educational institution. Sexual harassment का मतलब है छेड़खानी करना या रेप हो जाना, ये जो है ना, इसके खिलाफ भी 1997 में गवर्नमेंट ने जो है गाइडलाइंस निकाली थी, अगर ऐसा कुछ किया जाएगा तो उन लोगों को सज़ा दी जाएगी जो ऐसा कर रहे हैं। 1980s के टाइम पे एग्जाम्पल के लिए विमेन के ग्रुप ने पूरे देश में डाउरी डेथ्स, डाउरी का मतलब होता है दहेज, दहेज के नाम पर विमेन को जला करके मार दिया जाता था। इसके खिलाफ भी विमेन मूवमेंट ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया है। जो मर्डर कर दिया जाता था इन लॉज, ससुराल वालों के द्वारा, हस्बैंड के द्वारा, क्योंकि वो ग्रीडी होते थे, लालची होते थे कि और दहेज मिलेगा। तो विमेन ग्रुप्स ने काफ़ी बोलना शुरू कर दिया कि जो फेलियर है जस्टिस की, मतलब न्याय नहीं मिल पा रहा है उन लड़कियों को, उन औरतों को जिनके खिलाफ ये वॉयलेंस हो रही है। तो औरतें स्ट्रीट पर आ गई, सड़कों पर आ गई, कोर्ट्स में पहुंची और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी कि ऐसा वुमेन के साथ हो रहा है। इवेंचुअली जो है न्यूज़पेपर्स ने, सोसाइटी ने जो डॉरी लॉज हैं, मतलब सोसाइटी भी आगे आ गई, सब लोग भी हाँ कि डाउरी गलत है और इस तरीके की हरकतें नहीं होनी चाहिए, और न्यूज़पेपर्स ने भी लिखना शुरू करा कि इसके ख़िलाफ़ भी क्या होने चाहिए, कानून बनने चाहिए, और अब इसके ख़िलाफ़ कानून है। अब सत्या रानी जो है, यहाँ पर ये देखिए, ये सत्या रानी है, ये एक इनकी बेटी जो है दहेज के वजह से उनको मार दिया गया था, तो इनके सामने देखिए कितने सारे वो रखे हुए हैं, किताबें वगैरह ना, जो आ, मतलब इंफॉर्मेशन है कि डाउरी केसेस वगैरह की। तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबी लड़ाई लड़ रही हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो रेजिंग अवेयरनेस, तो इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा था, कैंपेन करना। कैंपेन करना मतलब कि जो गलत हो रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना और सरकार से न्याय की मांग करना, रेजिंग अवेयरनेस। अब अवेयरनेस फैलाना इंपॉर्टेंट पार्ट है विमेन मूवमेंट का कि हम पब्लिक में अवेयरनेस फैलाएँ कि विमेन के राइट्स के इश्यूज़ हैं क्या क्या उनको मैसेज स्प्रेड करें, स्ट्रीट प्लेज मतलब जो वो होते हैं ना, नुक्कड़ नाटक करें, सॉन्ग्स के थ्रू, पब्लिक मीटिंग्स के थ्रू। तो अवेयरनेस कैसे फैला सकते हैं? गानों के थ्रू, प्ले करके और मीटिंग्स करके कि किस तरीके से विमेन को अत्याचार नहीं सहना चाहिए और अत्याचार के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। प्रोटेस्टिंग, प्रोटेस्ट करना। विमेन मूवमेंट जो है वो अपनी आवाज़ उठाते हैं जब वॉयलेंस, जब वायलेशन, सॉरी वायलेशन मतलब जब नियमों को तोड़ा जाता है, विमेन के साथ बुरा बर्ताव किया जाता है तो उसको प्रोटेस्ट करा जाता है कि भाई जो लॉ पॉलिसी है वो विमेन के हक में काम करे। पब्लिक रैली निकाली जाती है, डेमोन्स्ट्रेशन किए जाते हैं। ये काफ़ी पावरफुल वे है अटेंशन को ड्रॉ करने का इनजस्टिस के ख़िलाफ़, मतलब कि जो भेदभाव हो रहा है विमेन के साथ उसके ख़िलाफ़ जो है एक मुहिम चलाई जाती है, सड़कों पर आकर के नारे लगाना और सरकार को और लोगों को अवेयर करवाना, एक तरीके से ये मैसेज देना कि भाई जो गलत हो रहा है वो नहीं होना चाहिए। ये होता है प्रोटेस्ट करना, एक तरह से विद्रोह करना उसके खिलाफ जो गलत कर रहा है। शोइंग सॉलिडारिटी, सॉलिडारिटी का मतलब है कि एक तरह से वो होता है ना कि हम तुम्हारे साथ हैं, और वो होता है ना एक भावना ये फील करवाना उन लोगों को जिनके साथ गलत हो रहा है कि आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ हम हैं और आपको न्याय मिलेगा। तो यही होता है शोइंग सॉलिडारिटी। विमेन मूवमेंट ने काफ़ी सॉलिडारिटी भी शो करी है दूसरी विमेन के लिए और उनके कॉज के लिए। एट मार्च को इंटरनेशनल विमेन डे सेलिब्रेट किया जाता है। This is important, आपको याद रखना है कि इंटरनेशनल विमेन डे एट मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। All over the world come together to celebrate, मतलब पूरी दुनिया साथ में आती है और सेलिब्रेट करती है इंटरनेशनल विमेंस डे को। अब विमेन देखिए कैंडल होल्ड अप कर रखी है कि सॉलिडारिटी होनी चाहिए, जैसे कि इंडिया और पाकिस्तान में चौदह अगस्त जो है, चौदह अगस्त पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे होता है, हमारा जैसे पंद्रह होता है ना, उनको एक दिन पहले जो है आज़ादी दे दी गई थी। अब क्यों, अगर आपका इसको, आपको इसका रीज़न पता है ना अगर, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो कल्चर प्रोग्राम वगैरह हेल्ड किए जाते हैं ताकि ये दिखाया जा सके भाईचारे की भावना पैदा हो। तो ये हमारा चैप्टर था कि विमेन चेंजिंग द वर्ल्ड, और विमेन मतलब किस तरीके से विमेन के साथ क्या होता है, कैसे एजुकेशन दी जाती थी, कैसे पैसे पहले नहीं दी जाती थी, फिर अब काफ़ी सिचुएशन चेंज होने लगी है, कितने लॉज हैं विमेन के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो सब हमने इसमें देखा। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। Thank you.